नमस्कार दोस्तों, सबने मेरी राम राम। मेरा नाम है प्रदीप सर हरियाणवी, मैं आपका स्वागत करता हूं UPSC Samachar. आज है 30 मई। आज देख लेते हैं आज हम कौन-कौन सी न्यूज कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे open access in crucial for the self reliance in science. देखो, साइंस में बहुत सारी रिसर्च लगती है, रिसर्च में पैसा खर्च होता है, तो जो भी ऑनलाइन इंफॉर्मेशन है जर्नल्स की, जो भी विदेशों में रिसर्च होती है, जो जर्नल्स छपते हैं, जो मैगजीन छपती हैं, उनका सब्सक्रिप्शन बहुत महंगा होता है। तो गवर्नमेंट कोशिश करती है कि उन सबके लिए वो सब्सक्रिप्शन लेके खुद उस कॉस्ट को बियर करे ताकि हमारी रिसर्च थोड़ी सी इकोनॉमिकल हो पाए। सरकार करीबन 1500 करोड़ रुपए खर्च करती है। तो अब इशू ये उठ रहा है कि क्या उस, उस इंफॉर्मेशन को ओपनली डोमेन में डाल देना चाहिए या सब्सक्रिप्शन को कम करना चाहिए, इस तरह का कुछ है। दूसरा है an over of the Amrit scheme. Amrit scheme क्या है कि जो हमारा अर्बन एरियाज हैं, Atal mission for urban resolution, urban transformation, तो हमारे जो अर्बन एरियाज हैं वहां पर 36% पॉपुलेशन रहती है और 2050 तक करीबन हम 50% तक भी जा सकते हैं। तो अर्बन फैसिलिटीज जैसे हाइजीन होना चाहिए, रोड, सैनिटेशन, एजुकेशन, हॉस्पिटल्स, तो क्या हमारी कंट्री इतने अर्बन पॉपुलेशन के लिए तैयार है, उसके ऊपर ये गवर्नमेंट की स्कीम का एनालिसिस हो रहा है। <clears throat> S&P जो एक रेटिंग एजेंसी है, उन्होंने गवर्नमेंट का जो रेटिंग है वो इंप्रूव कर दिया है। ऐसी गवर्नमेंट सॉरी ऐसी जो रेटिंग एजेंसी होती है, ये गवर्नमेंट कंट्री वाइज उनको एक रेटिंग देती है कि इस कंट्री की इकोनॉमी कितनी स्टेबल है। तो अब हमारी पॉजिटिव की तरफ उन्होंने रेटिंग दिया है because of हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो कंट्रोल में, इन्फ्लेशन कंट्रोल में है, जो हमारी पॉलिसी है वो स्टेबल है, या इस तरह से गवर्नमेंट का जो डेप्ट वगैरह है, तो सोवरन जो हमारी ट्रेडिंग वगैरह होती है, मतलब किसी भी कंट्री में जब गवर्नमेंट कोई बॉन्ड जारी करती है उसमें कितना ट्रस्ट है, तो बाहर से पैसा इन्वेस्ट होता है, इस तरह से इकोनॉमी डेवलप होती है। तो हमारी हमारी इकोनॉमी के लिए एक अच्छा ये इंडिकेशन है। डब्ल्यूटीओ की 13वीं मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुई थी, <clears throat> अबू धाबी में हुई है, यूएई में, अबू धाबी में। तो यहां पर जो डिस्कशंस हुए उसको लेकर आर्टिकल आया है। यहां पर एक तो इंडिया ने ये कहा कि भाई जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको लेके थोड़ा सा अपने रेस्ट्रिक्शन को लूज करो, आ, हमें सब्सिडी भी देनी पड़ती है एग्रीकल्चर में, जो हमारे लोकल फिशरमैन है बेचारे पुअर, उनको हम सब्सिडी देंगे, इंडस्ट्रियल लेवल पर सब्सिडी नहीं देनी चाहिए। <clears throat> तो इस पे क्या डिस्कशन हुआ है, ये आर्टिकल उसके ऊपर है। फिर हम्बोल्ट ग्लेशियर है, वेनेजुएला जो कंट्री है साउथ अमेरिका में, उनका जो आखिरी ग्लेशियर था वो मेल्ट हो गया है, तो ये क्लाइमेट चेंज का असर है। उनके बाद 6 ग्लेशियर हुआ करते थे, उनका जो लास्ट ग्लेशियर था वो मेल्ट हो गया है। तो <clears throat> ओवरऑल जो ग्लेशियर्स है वो मेल्ट हो रहे हैं और ये कह रहे हैं कि 2/3 ग्लेशियर मेल्ट हो जाएंगे अगर इसी पेस से क्लाइमेट चेंज होता रहा तो सन 2100 तक मेल्ट हो जाएंगे। ठीक है, अगला है dispelling population myth triggered by a working paper. तो ये हमारा आज का एडिटोरियल है। कुछ दिन पहले एक वर्किंग पेपर छपा था <clears throat> जो इकोनॉमिक एडवाइजर काउंसिल होती है, जो प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस करती है, उसने एक पेपर छापा था, उसमें यह कहा था कि पिछले आ, कुछ डिकेड्स में मुस्लिम्स की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ गई है और हिंदूज की पॉपुलेशन कम हो रही है। वो काफी पब्लिक में भी आया था, उसको लेके पॉलिटिकल इश्यूज हुए थे। तो इस एडिटोरियल में उन्होंने ये कहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, ये एक पॉलिटिकल स्टंट था या जितना बढ़ा चढ़ा के बताया गया उतना नहीं है। पॉपुलेशन लार्जली स्टेबल ही है, 0.8% से ग्रो हुआ है मुस्लिम्स का। कुछ कारण वहां ये भी है कि वो लोग अनएजुकेटेड हैं या थोड़ा अवेयर नहीं है, उनमें उनमें जो शादी का सिस्टम है वो अलग तरीके से है, मतलब सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस है, इसका रिलीजन से कोई लेना देना नहीं है, ऐसा ये प्रूफ करने की कोशिश कर रहे हैं। और आज हम यूरोप के फिजिकल डिविजन्स देखेंगे, कहाँ कौन कौन से यहाँ पे प्लेटू है, कौन सी रिवर है, कौन सी रिवर कहाँ गिरती है, कौन सा ओशियन है। थोड़ा सा यूरोप वाला जो एरिया है हमेशा से ही न्यूज में रहता है, खास करके जो मेडिटेरेनियन वाला रीजन है, यूपीएससी HCS वहां से क्वेश्चन ज्यादा पूछती हैं, कौन सी सी को कौन सी कंट्री लगती है, कौन सी रिवर कहाँ गिरती है, कहाँ ज्वाइन करती है, कौन कौन से शहर रिवर पे बसे हुए, ये एटलस में मार्क कर लेना। जैसे हमारा लंदन है, लंदन तो थेम्स रिवर पे बसा हुआ है। फिर हम पेरिस देखें तो पेरिस सीने रिवर पे बसा हुआ है, रोम है वो पो रिवर पे है। तो इस तरह से मेजर मेजर सिटीज हैं वो कौन से रिवर पे बसे हुए हैं वो पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं। चलो इसका डिटेल स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा है ओपन एक्सेस इज क्रूशियल. अगर हमको सेल्फ रिलायंस बनना है तो हमें ओपन ओपन एक्सेस देना पड़ेगा, बिकॉज जब तक ओपन एक्सेस नहीं हो पाएगा हमारे साइंटिस्ट, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो कैसे उस इंफॉर्मेशन एक्सेस कर पाएंगे। अगर हम ग्लोबली देखें तो हम आते हैं तीसरे नंबर पर रिसर्च आउटपुट में, अगर क्वालिटी की बात करें तो हम आते हैं इलेवेंथ पे। तो it's a good position because 190 plus countries है, वहां पर अगर हम स्टैंड कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। पिछले कुछ सालों में हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज का नंबर बढ़ गया है। आप देखोगे 2021 में 1113 यूनिवर्सिटीज बढ़ गई हैं, मतलब इतनी हो गई हैं। पहले आप देखोगे 2014 में 760 यूनिवर्सिटी होती थी, मतलब मोर देन 1000 यूनिवर्सिटीज हैं, तो हमारे वर्ल्ड के टॉप 200 में हमारे एक या दो मुश्किल से आ पाती हैं, ठीक है। तो क्योंकि यूनिवर्सिटीज तो खोल दी है पर उनके पास रिसोर्सेज का एक्सेस नहीं है, उनके पास वो इंफ्रास्ट्रक्चर, वो वो क्वालिटी, वो प्रोफेसर्स नहीं है, सिर्फ नाम के लिए है। एक इनिशिएटिव है आई स्टेम इनिशिएटिव, इसका काम था जो रिसोर्स क्रंच हो रहा है उसको हम बढ़ाएं, ठीक है। चलो, तो अब दिक्कत क्यों क्या आ रही है, लिटरेचर एक्सेस करने में दिक्कत क्यों आ रही है? बिकॉज जो भी एक कंसेप्ट आता है वन नेशन वन सब्सक्रिप्शन, तो जो साइंटिफिक जर्नल्स होते हैं पूरी कंट्री को एक साथ एक्सेस मिल जाए सारी यूनिवर्सिटीज में, तो ये अवेलेबल नहीं है सबको, इसका कॉस्ट बहुत हाई है, सबको नहीं मिल पा रहा है, करीबन 1500 करोड़ एनुअली खर्च हो रहे हैं। लिमिटेड रिसर्च ऑफ सब्सक्रिप्शन, तो बहुत सारे हैं, वो एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा है, तो कुछ ही यूनिवर्सिटी उसका फायदा उठा पाती हैं। और जो नेगोशिएशंस हैं, गवर्नमेंट करंटली नेगोशिएट कर रही है कि भाई जो रिसर्च पब्लिश करते हैं वो सबको मिल पाए, हम भी उससे बेनिफिट ले पाए, ठीक है। अब अगर ओपन एक्सेस होगा तो उसके इंप्लीकेशन क्या रहेंगे? देखो, फ्री ऑनलाइन एक्सेस जो आर्टिकल्स हैं वो बढ़ रहे हैं। पहले आप देखोगे कि 2018 में 38% कंटेंट फ्री में मिल रहा है, 2022 में 50% कंटेंट फ्री में मिल रहा है पढ़ने के लिए। आज के दिन इंटरनेट पर कोई ऐसी चीज नहीं है जो फ्री में अवेलेबल ना हो। यहां से नहीं तो यहां से घुमा फिरा के वर्चुअल नेटवर्क पता नहीं क्या क्या करके हर मूवी, हर आर्टिकल, हर बुक, हर रिसर्च पेपर इंटरनेट पर अवेलेबल है। तो 50% तो फ्री में मिल रहा है, तो हमें इंटरनेशनल फिलेंथ्रोपिक जो एजेंसी है वो भी कुछ दे ही रही है, तो हमें दोबारा से सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि भाई जो फ्री में मिल ही रहा है तो फिर जो ये हम इतना मोटा पैसा दे रहे हैं वो कितना कहां तक जस्टिफाइड है। जैसे बड़ी बड़ी जो फिलेंथ्रोपिक एजेंसी होती है वो पैसा देती हैं ताकि फ्री में अवेलेबल रहे, ह्यूमैनिटी के लिए रहे। अब चैलेंज क्या आते हैं, एक तो हमें लॉन्ग टर्म प्रिजर्वेशन करना है, बहुत सारे पेपर्स हैं ऑनलाइन वो पब्लिश होते हैं और कहीं गायब हो जाते हैं, उनको अच्छे से प्रिजर्व करके रखा जाए ताकि फ्यूचर में उसको अगर कोई अच्छी रिसर्च हुई है, अच्छी फाइंडिंग हुई है तो कोई अगला बंदा रिसर्च करेगा तो उसको वहां से यूज करके आगे बढ़ सकता है। तो इनको ना अच्छी सी रिपोजिटरी में हम करें, फ्रीली अवेलेबल रहे। तो इसके लिए जो लॉ वगैरह है वो एनफोर्समेंट नहीं हो रहा है। अगर हमको सेल्फ रिलायंस करना है तो भाई बर्डन हम नहीं ले सकते, ना तो रीडर्स पे ना ऑथर्स पे। तो गवर्नमेंट कैसे इसमें हाई क्वालिटी रिसर्च को पब्लिश करे, तो इसके लिए हमें कोलैबोरेटिव एफर्ट करना पड़ेगा। अगर जैसे मान लो कोरोना की दवाई ढूंढने लगे थे तो बहुत सारे देशों ने कोलैबोरेट किया, तब जाके जल्दी से कोरोना की दवाई हमने निकाल ली थी। तो इस तरह से हमें कोलैबोरेट करना रहेगा ताकि हम फ्यूचर में भी अच्छी खासी रिसर्च कर पाए। चलो अगला है अमृत स्कीम। अमृत का फुल फॉर्म आपको पता रहना चाहिए, Atal mission for rejuvenation of urban transformation. इस आर्टिकल में चार बातों का एड्रेस किया गया है। पहला तो कितना पैसा इसके लिए दिया गया, दूसरा कितनी प्रोग्रेस इसमें हुई है, तीसरा क्या शॉर्टकमिंग्स रही है, और चौथा क्या हमें करना चाहिए। आर्टिकल आप अच्छे से पढ़ना पढ़ पाओ तो एग्जाम के हिसाब से देखो, ये जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन है, महुआ बोलते हैं, ministry of housing urban affairs, वो संभालती है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम ये है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड का मतलब है इसमें कुछ परसेंट सेंटर देगी, कुछ परसेंट स्टेट्स देंगे। तो इसका मेन काम क्या है, एम क्या है, जो बेसिक अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर है। बेसिक क्या होता है, health, road, hygiene, sanitation, drinking water, sewage, ये सब देना था। क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव करनी थी, आपको अश्योर्ड वाटर सप्लाई मिले, सीवेज कनेक्शन मिले, ग्रीन एरियाज हो, पॉल्यूशन कम हो, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बढ़े, ठीक है। टारगेट हमारा ये था कि 500 शहरों को हम अच्छे से डेवलप करेंगे। स्मार्ट सिटी, स्मार्ट सिटी जो मिशन आया था उसमें भी ऐसे 100 सिटीज को डेवलप करना था। तो इस तरह से हम अर्बन एरिया करना चाहते हैं। अमृत का जो पहला फेज आया था उसमें हमने दिए थे 50,000 करोड़। अब जो दूसरा मिशन आया था, दूसरा प्लान आया था, उसमें हमने दिए करीबन 3 लाख करोड़, ठीक है। तो इससे हम इस आर्टिकल में ये बताते हैं, अगर हमको डेवलपमेंट करना है तो हमें सिटी पार्टिसिपेशन, लोगों का पार्टिसिपेशन चाहिए भाई, लोकल बॉडीज को एम्पावर करना है, नेचर बेस्ड सॉल्यूशन चाहिए। हम ये भी नहीं कर सकते कि पूरे शहर में एसी लग, एसी लगा दो, कंक्रीट बना दो। अभी अगर पूरे शहर में एसी लगा देंगे, कंक्रीट लगा देंगे, तो फिर वही ना तो पानी नीचे जा पाएगा, रेन वाटर हार्वेस्टिंग होगा नहीं, और हीट बढ़ती जाएगी। इसीलिए अर्बन एरियाज को क्या बोलते हैं, कंक्रीट जंगल्स। ये वर्ड याद रखना, मेंस में यूज होगा। तो नेचर बेस्ड सॉल्यूशन हो हमारे पास, क्लाइमेट रेस्पॉन्सिव स्ट्रेटेजीज हो, क्लाइमेट को कैसे हम टैकल करेंगे और पब्लिक हेल्थ पे फोकस करना है, बिकॉज जो गरीब आदमी है उसके जेब से बहुत सारा पैसा जा रहा है इन चीजों में, तो हमें ये एड्रेस करना है। आर्टिकल अच्छे से पढ़ना, अगर आप पढ़ने का इच्छुक हो तो आप। इंडियन इकोनॉमी में एक एस एंड पी करके ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है, इसने इंडिया का जो आउटलुक है वो स्टेबल से पॉजिटिव की तरफ कर दिया है। कारण क्या रहे हैं उसमें, एक तो हमारी पॉलिसी स्टेबिलिटी है, ऐसा नहीं कि कुछ भी पॉलिसी आ रही है, एक स्टेबिलिटी आ गई है। जैसे अफगानिस्तान है, इटली, इराक है, ईरान है, यहाँ पता नहीं कब क्या पॉलिसी बदल जाए, तो बाहर से कोई इन्वेस्ट करने आएगा, कल को गवर्नमेंट कुछ बोल देगी, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। पॉलिसी स्टेबिलिटी है, हमारे इकोनॉमिक रिफॉर्म अच्छे से आ रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में हम बहुत सारा इन्वेस्ट कर रहे हैं, रोड में, हाईवे में, एयरपोर्ट्स में, फैक्ट्रीज में, तो इंडिया एक लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल ग्रोथ दिख रहा है, इसलिए इसको लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज बोला गया है। तो इंडिया के ऊपर एक अच्छा खासा रेटिंग एजेंसी ने दिया है। ये भी कहा है कि भाई देखो, अगर इंडिया की क्रेडिबिलिटी अगर ऐसे रही तो ही आगे रहेगा, अगर अगर हमारे इन्फ्लेशन को हम कंट्रोल नहीं कर पाए तो क्रेडिबिलिटी हम लूज भी कर सकते हैं। दुनिया ने देखा कोविड के बाद इंडिया ने कैसे बाउंस बैक किया। कोविड के कोविड के टाइम इसको हम बोलते हैं वी शेप रिकवरी, जैसे वी शेप होता है, पहले तेजी से गिरी फिर तेजी से उठी। तो हमारा जो इन्वेस्टमेंट हुआ पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर में, या कोरोना के बाद आप देख सकते हो कि हमारा 8.1 से हम बढ़ रहे हैं पिछले तीन साल से, तो मतलब हमने कोरोना को टैकल कर लिया है। बहुत सारी इकोनॉमीज कोरोना के बाद डाउन हो गई थी, तो इसलिए एक अच्छी वो है इंडिया की जो लॉन्ग टर्म आप देख रहे हो पॉलिसी स्टेबिलिटी है, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो ये एक अच्छी मतलब एक अच्छा इंडिकेशन है वर्ल्ड के लिए, इकोनॉमी के लिए भी। इकोनॉमी में ऐसी रिपोर्ट जब आती है तो मेंस में ऐसी चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। अगला प्रीलिम्स के हिसाब से तेरहवीं मीटिंग हुई है इनकी डब्ल्यूटीओ की, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। कहां पे हुई है ये जगह याद रखना, अबू धाबी यूएई में। यहां पर वन सिक्सटी सिक्स कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया। अब यहां पर चाय समोसे के अलावा बात क्या हुई, एक तो इन्होंने रिफॉर्म एजेंडा बनाया कि भाई रिफॉर्म करना है वर्ल्ड को, ट्रेड बैरियर्स रोकने हैं और जो ग्लोबल ट्रेड को रेगुलेट करना है उसको हम सीमलेस हो, क्योंकि रिसेंट में डब्ल्यूटीओ को मान ही नहीं रहे। अब देखो आ, कुछ डब्ल्यूटीओ कुछ बात लेके आता है, ना चाइना मानता है, ना अमेरिका मानता है, ना यूरोप मानता है, तो डब्ल्यूटीओ का रोल भी क्वेश्चन में है। तो मेंस का एक प्रॉपर क्वेश्चन बनता है कि the relevance of the WTO in the present world, the relevance of the UN in the present world. United Nation बनाया गया था कि ताकि वर्ल्ड वार ना हो। अब इसराइल और पैलेस्टाइन का युद्ध छिड़ा हुआ है, यूक्रेन रशिया का छिड़ा हुआ है, अफगानिस्तान इराक वगैरह हर एरिया डिस्टर्ब्ड है, तो यूएन क्या कर रहा है, तो यूएन का रेलेवेंस वगैरह क्वेश्चन में आ गया है। अब यहां का डिस्कशन क्या हुआ है, डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म। सारी कंट्रीज ने कहा कि भाई हाँ हम अच्छे से डिस्प्यूट का मैकेनिज्म एक बनाएंगे, एक पॉजिटिव मतलब इंडिकेशन दिया है। एक है special and differential treatment SNDT, इसका मतलब ये है स्पेशल एंड डिफरेंशियल कि मतलब जिसकी जितनी कैपेसिटी है वो उतना ही कंट्रीब्यूट करेगा ना। अब किसी के पास सौ है और किसी के पास दस है, तो ऐसा नहीं कह सकते कि भाई सब लोग दस दस दे दो। अब किसी के पास है ही दस तो वो सारा दे देगा तो करेगा क्या? तो दस वाले को एक देना पड़ेगा, सौ वाले को दस देना पड़ेगा, तभी तो हम मानेंगे डिफरेंशियल ट्रीटमेंट। तो जो डेवलपिंग है या जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनको स्पेशल ट्रीटमेंट देना चाहिए, ठीक है। अब चैलेंज क्या आ रहा है? एक तो भाई प्रोटेक्शनिज्म, बहुत सारी इकोनॉमी क्या कर रही है कि बाहर वालों को आने नहीं दे रही है। जैसे अमेरिका में फैला था अमेरिका फर्स्ट, डोनाल्ड ट्रंप ने नारा लगवा दिया कि बाहर के लोग आके हमारी जॉब छीन रहे हैं, तो काइंड ऑफ प्रोटेक्शनिज्म आ रहा है, तो हमें उस प्रोटेक्शन को रोकना है। फिर सप्लाई चेन मैनेजमेंट में डिसरप्शन आ रहे हैं बार बार, या तो वॉर छिड़ जा रहा है। अब जो जो चीजें इजराइल से इंडिया में आनी थी अब वो डिसरप्ट हो जाएंगी, उनका प्राइस बढ़ेगा। रशिया यूक्रेन से जो चीज भारत आनी थी वो छिड़ जाएगी, तो पूरी ग्लोबल सप्लाई चेन डिसरप्ट होती है, इससे ग्लोबल इकोनॉमी पे आता है। या आप सैंक्शन लगा देते हो, डिसरप्ट कर देते हो, तो इससे क्या होता है, पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी में फर्क पड़ता है। अब मान लो आ, अभी यूक्रेन रशिया पे ना यूरोप ने सैंक्शन लगा रखे हैं, तो ग्लोबल ट्रेड में फर्क पड़ता है इससे। डेवलपमेंट डिस्पैरिटीज हैं तो वो हमें दूर करनी है। रिचर कंट्रीज बहुत अमीर होती जा रही हैं, जो लीस्ट डेवलपिंग है वो खतरे में आ रखी है, वो हमें दूर करना है। अब इसके लिए इंडिया के अप्रोच क्या है भाई, public stock holding programme. India चाहता है कि हाँ जो स्टॉक होल्ड कर रहे हैं हम, तो हमें सब्सिडाइज रेट पे खाना देने दो भाई, गरीब लोग बहुत हैं तो सब्सिडी अलाउ करो हमारी। दूसरी है फिशर सब्सिडीज। इंडिया यह कह रहा है कि भाई जो गरीब जो गरीब फिशरमैन है उनको सब्सिडी देने दो नेशनल वाटर्स में, जो अपने मतलब कंट्री के अंदर मछुआरे हैं, कोई मछली पालन कर रहा है, उनको सब्सिडी चाहिए। लेकिन जो इंटरनेशनल वाटर में है जो सब्सिडी दे रहे हैं उसको कब कर दो। बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं वो सब्सिडी देके ग्लोबल जो ट्रेड है उसको डिसरप्ट कर रही हैं। जो e border e commerce custom duty वगैरह है, जो ई कॉमर्स पे हम जो जो सब्सिडी वगैरह दे रहे थे या जो कर्व लगा रहे थे, यहां पर दो साल के लिए उन्होंने परमिशन और आगे बढ़ा दी है। ये थोड़ा इंडिया के लिए निराशाजनक था। तो एग्रीकल्चर में ठीक था, फिशरी में ठीक था, बट ई कॉमर्स में जो ट्रांजेक्शन थे कस्टम ड्यूटी को एग्जेम्प्ट और कर दिया दो साल के लिए, ये एक डिसअपॉइंटिंग था बहुत सारी कंट्रीज के लिए। तो कंक्लूजन यही रहेगा कि एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर कोलैबोरेटिव अप्रोच चाहिए, ग्लोबल ट्रेड को अगर बेनिफिट करना है, स्टेबिलिटी चाहिए, रीजनल पीस चाहिए, तो हमें कोलैबोरेटिव एफर्ट दिखाने पड़ेंगे, यही इस आर्टिकल में बोला जा रहा था, ठीक है। अब एक न्यूज में हम्बोल्ट ग्लेशियर, ये हमारी वेनेजुएला कंट्री, यहाँ का जो आखिरी ग्लेशियर था जिसका नाम था हम्बोल्ट, वो मेल्ट हो चुका है। यहाँ पर हमने देखा था ये लेक है, लेक मराकाइबो, पेट्रोलियम निकलता है बहुत तगड़ा यहाँ से। इनके बाद छह ग्लेशियर थे एंडीज माउंटेन में, ये आखिरी था। आप देख सकते हो 2013 में इतना फैला हुआ था ये, और अब 2023 में देखो आप थोड़ा सा रह गया, लेस देन दो हेक्टेयर। तो ये आपको पता रहना चाहिए। इस ग्लेशियर का दूसरा नाम भी था सर मैक्यूस्वैक ग्लेशियर। तो ये प्री के हिसाब से याद रखना, किसी भी ग्लेशियर को अगर आप ग्लेशियर काउंट करते हो तो कम से कम वो 10 हेक्टेयर में फैलना चाहिए, ये दो हेक्टेयर से कम रह गया तो इसको बाहर निकाल दिया। आज का हमारा एडिटोरियल है डिस्पेलिंग पॉपुलेशन मिथ्स। तो रिसेंट में जो न्यूज़पेपर, जो व्हाइट सो वर्किंग पेपर आया था, उसने ये कहा मैं दिखाई देता हूं कि मुस्लिम्स की पॉपुलेशन बढ़ गई है। तो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के आसपास एक वर्किंग पेपर पब्लिश हुआ जिसमें यह कहा गया कि मुस्लिम्स की जो पॉपुलेशन है वो तेजी से बढ़ रही है, हिंदूज के लिए खतरा है। तो इन्होंने ये बताया कि देखो भाई, अगर आप एब्सोल्यूट की बात करते हो तो 1950 से लेकर 2015 के बीच में हिंदू की पॉपुलेशन 701 मिलियन बढ़ी है, ठीक है, मुस्लिम्स की बढ़ी 146। तो आप देखो कि मुस्लिम्स की पॉपुलेशन कमी बढ़ रही है। अगर हम परसेंटेज की बात करें तो हिंदूज की जो पॉपुलेशन है वो 84% से 78% पे आ गई है, और जो मुस्लिम्स की है वो 9.84% से 14% पे आ गई है, ठीक है। लेकिन ये कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है। 2011 का सेंसस आप देख लो। देखो दरअसल ये जो एडिटोरियल है ना, एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत कम इंपॉर्टेंट है, बिकॉज ये एक ओपिनियन है, व्यू है। हमें व्यू नहीं चाहिए, हमें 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 न्यूज चाहिए। न्यूज क्या है, न्यूज क्या है, ईआईसी कौन हेड करेगा, तो ये सारे ये डेटा सिर्फ बात करने के लिए ठीक है, अदरवाइज मैंने हाईलाइट कर दिए हैं। अब ये कह रहा है कि भाई एजुकेशन, हेल्थ केयर, इकोनॉमी, बहुत सारी चीजें होती है, लेकिन ऐसे व्यू को ना पढ़ो तो ही बढ़िया है, ठीक है। ये आपको बायसनेस की तरफ ले जाएंगे, ठीक है। पता रहना चाहिए कि ऐसा व्यू भी है, आपको ना हिंदू व्यू को देखना है ना मुस्लिम व्यू को देखना है, आपको एक बैलेंस्ड व्यू लेके चलना है, ठीक है। चलो यूरोप की चीजें देखते हैं, यूरोप में कौन कौन से माउंटेन्स हैं। सबसे पहले यूरोप के आइलैंड देख लेते हैं बड़े बड़े, Great Britain, Iceland, Ireland, Severny Island, Spitsbergen, Yuzhny, Sicily, Sardinia, Nordost Nordostlandet, Cyprus. इसमें से आपको याद रखना है Cyprus, Sardinia, Sicily islands, Ireland, Iceland, Great Britain. ये बाकी के नहीं याद रखने, आज तक पूछे भी नहीं गए हैं, बहुत लेस इंपॉर्टेंट है। ब्रिटेन जो है ये आपको याद रखना है। देखो ये जो एरिया है, जो ये जो एरिया आपको दिख रहा है ये है इंग्लैंड। यहां पर एक छोटा सा कंट्री है वेल्स, और ऊपर है स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड, वेल्स और इंग्लैंड को मिला ले तीनों को तो बनता है ग्रेट ब्रिटेन। ग्रेट ब्रिटेन एक ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी है, ना कि कंट्री की आइडेंटिटी है। ये एक ज्योग्राफी है। यहां पर दो कंट्री हैं, नॉर्थ आयरलैंड और साउथ आयरलैंड। साउथ आयरलैंड को बोलते हैं Republic of Ireland. North Ireland को मिला ले, स्कॉटलैंड, वेल्स, इंग्लैंड को मिला ले तो चारों मिलकर बना लेते हैं यूनाइटेड किंगडम। ये दोनों मिला के तो आयरलैंड, और इन सबको मिला ले तो ब्रिटिश आइलेस, ये बन जाता है। बस आपको याद रखना है, ठीक है। ये सारी कंट्री हैं, अपने मैप में धीरे धीरे आपको इंप्रूव करना है। अब जो पेनिनसुला है, पेनिनसुला क्या होता है, वो धरती का एरिया तो तीन जगह से पानी से घिरा हो। तो आप देखोगे आइबेरियन पेनिनसुला, यहां पर स्पेन वगैरह है, इटल, इटालियन पेनिनसुला इटली है, बल्कन पेनिनसुला, यहां बल्कनाइजेशन छोटी छोटी कंट्री टूटी थी, क्रीमियन पेनिनसुला, क्रीमियन पेनिनसुला अब पहले यूक्रेन के पास होता था, बट अब रशिया ने कब्जा लिया है। यहां पर जटलैंड पेनिनसुला है, यहां पर स्कैंडिनेविया है। तो ये सारे आपको नाम याद रखने हैं, इनकी लोकेशन ध्यान रखनी है, ये कहां कहां पे है, ठीक है। चलो अब जो रिवर वगैरह है वो कौन सी कहां गिरती है आपको याद रखनी। देखो इसमें बहुत सारे रिवर्स हैं लेकिन 10-12 ही हैं, आपको याद रखनी है। डेन्यूबे, पो, डनाइपर, डोन, ये आपको याद रखनी है। कौन सी, ये देखो ये आर्टिकल सारे ठीक है, अपनी एटलस में जाना, कौन सी रिवर कहां गिर रही है वो आपको मार्क कर लेनी है, ठीक है। तो ब्लैक सी में गिरेंगी डेन्यूब, डनाइस्टर। डोन रिवर जो है वो याद रखना सी ऑफ अजो में गिरती है, अज्जू डोन, अज्जू डोन करके याद कर रखा था मैंने। ब्लैक सी में नहीं गिरेगी, नीचे अच्छे से दिखा रखा है, वहां दिखाता हूं। देखो ये सारे रिवर्स हैं, यहां पर डेन्यूब आ रही है, डेन्यूब कहां गिर गई? ब्लैक सी में। ऊपर से डनाइपर आ रही है, डनाइपर इसमें गिर गई है, ठीक है। डोन रिवर आ रही है, डोन रिवर गिर रही है सी ऑफ अजोव में, ये है सी ऑफ अजोव, ये है ब्लैक सी। वोल्गा रिवर गिर रही है कैस्पियन सी में, ठीक है। यहां पर है पो रिवर, यहां रोन, यहां टैगस, सीएनए, राइन, एल्बे, थेम्स, ये आपको याद रखनी है। जहां जहां मैंने टिक लगा रखा है ये आपको याद करनी है, बाकी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब हम देखें कौन कौन से गल्फ वाटर बॉडीज हैं, तो ये भाई जो मैंने सर्कल कर रखे हैं ये सुपर डुपर इंपॉर्टेंट है। Gulf of Bothnia, White Sea, White Sea यहां पर है, नॉर्थ सी यहां पर, कंफ्यूज होता है इनमें। White Sea, North Sea, Baltic Sea, Strait of Dover, English Channel, Bay of Biscay, Strait of Gibraltar, Tyrrhenian Sea, Ionian Sea, Adriatic Sea, Sea of Marmara, Bosphorus Strait, Black Sea, Sea of Azov, ये सारे आपको एग्जैक्टली याद होने चाहिए। ये सुपर से भी ऊपर इंपॉर्टेंट है, पेपर में आते रहते हैं अक्सर, ये सारे आपको याद होने चाहिए। लेक लडोगा ये रशिया की तरफ है। ये तीन कंट्री है यहाँ पर जो ब्लैक बाल्टिक सी को टच करती हैं, एस्टोनिया, लातविया और लिथुनिया। लिथुनिया, लातविया और एस्टोनिया, ये बाल्टिक सी को टच करती हैं। बेल, बी से बाल्टिक, ई से एस्टोनिया, एल से लातविया, एल से लिथुनिया, ये सारे टच करेंगी, ठीक है। एंडोरा याद रखना, ये स्पेन में आता है, ये ऑटोनोमस होने के लिए बहुत लंबे समय से स्ट्रगल कर रहा है। आज के एमसीक्यू है, आपको कमेंट करना है। पहले तो आपको ये बताना है कि ब्लैक सी में कौन कौन सी रिवर गिरती है, वो तीन चार रिवर के नाम लिख लें जो डायरेक्ट ब्लैक सी में गिरती हो। What is the highest peak of Europe and in which mountain range in lies? Europe का सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है और वो कौन से माउंटेन पे है, वो दो, दोनों क्वेश्चन आपको बताने हैं। आज जो हमने आर्टिकल देखा economic advisory council to the prime minister, उसका चेयरपर्सन कौन है वो आपको बताना है। हमने देखा था एक S and P rating agency, तो वर्ल्ड की टॉप थ्री क्रेडिट रेटिंग एजेंसी का आपको नाम लिखना है, ठीक है। जो भी गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी होती है, पब्लिक यूनिवर्सिटीज, उनका एक्स ऑफिशियो चांसलर कौन बनाया जाता है, ये आपको बताने पांच क्वेश्चन। मैं वेट करूंगा, जो आप में सही आंसर करेगा उनको हम गिफ्ट भी भेजेंगे जो रेगुलर है उनकी तरफ से। तो this was all for today, thank you.